ऐसा आपके साथ एक बर तो हुआ ही होगा ना कि आपने कोई ओवर हाइपड ब्यूटी प्रोड़क्ट ट्राइ किया और फिर आपके स्किन भारा डेजर्ट ड्रैसी ड्राइ हो गए या फिर मोईस्चुराइजिंग फेस मास्क ने आपके फेस ज्यादा ड्राइ बना दिया ऐसा होने पर आपको प्रोड़क्ट को यूज करना ही बन कर देते हैं या फिर ब्यूटी प्रोड़क्ट लेना ही छोड़ देते हैं पर कभी आपने यह सोचने की कोशिश की है कि जो प्रोड़क्स आप यूज करते हो वो आप गलत तरीके से यूज कर रहे हो और ज़रूरत है कि वो तरीका बस चेंज करने की तो दोस्तो अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आसकाई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले यूज वाइप्स टु रिमूफ मेकप एवरी डे वाइप्स से मेकप क्लीन करना बहुत ही कन्वीनेंट होता है ना पर हर बार आप वाइप्स तो यूज नहीं कर सकते ना और वैसे भी वाइप्स से बीट क्लीन्स तो नहीं होता वाइप्स रफ मटीरियल से बने हुए रहते हैं जो इरिटेशन, ड्राइनेस, कॉस करते हैं और जिसकी वाज़र से आपकी स्किन स्ट्रेच हो जाती है आपको वाइप्स तभी ही यूज करना चाहिए अगर आपके पास वाटर और गुड क्लेंसर हो You think that serums can be used on their own Serums को Moisturizing Cream से पहले लगाना होता है और अगर आप शाम में लगाएंगे तो और भी अच्छा होगा Especially अगर सीरम के अंदर Retinol हो तो यह आपकी स्किन को fully necessary nutrients अब्जॉब करने देता है और समर में Retinol Rich Products Sunscreen के साथ मिला कर लगा सकते हैं ताकि आप sunburns भी avoid कर सकते हैं Use Dry Sponges After Putting Foundation Most sponges या कोई भी popular beauty blenders wet use किये जाते हैं और इसलिए Dry Sponge यूज़ करने के जगा wet use करके देखे यह foundation को blend करने के लिए और foundation को यह evenly और smoothly blend होने भी देगा You don't know the difference between concealer and character हम में से कहीं सारे ये दो beauty products पे confused रहते हैं कि concealer कौन सा है और character कौन सा है तो मैं आपको बता दू कि concealer सिर्फ eyes की नीचे वाले areas पे लगाना होता है और character skin के defects hide करने के लिए यूज़ किया जाता है जब आप concealer यूज़ कर रहे हो तो आपको आपकी skin advance में moisturize रखनी चाहिए और एक character को अगर massaging movements के angle में रब करे होते हैं पर सिर्फ makeup निकालते वक्त और वो भी शाम में पर आपको face cleanser सुभे और शाम दोनों वक्त यूज़ करना चाहिए इस तरीके से आप death skin cells और सारा dirt sweat जो भी आपके skin पर है वो remove कर सकते है अगर आप scrub को quit करके सिर्फ cleansers, acid के साथ यूज़ करेंगे तो भी अच्छा है पर याद रखिए aggressive cleansing necessarily अच्छा नहीं होता है अलग अलग तरीके के facial mask को अलग अलग direction में यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है अपने face पर mask overnight ना रखे और अगर manufacturer ने directions के अंदर mention नहीं किया है तो क्यूंकि ये आपको serious skin problems भी दे सकता है तो ये थे कुछ tips जिससे beauty products अच्छे से और long time के लिए use कर सकते हैं और इससे जुड़ी आपके पास और भी कुछ जानकारी है तो हमें comment section में ज़रूर बता है और अगर ये आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो इसे like, share and comment ज़रूर करें तो अगले वीडियो तक के लिए अलवीदा दोस्तों धन्यवाद